हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप जितना भी इलेक्ट्रॉनिक का काम करते हैं, ये तीन transistor, तीन चार transistor तरह के transistor रखे हुए हैं। ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर transistor हैं और सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं। इनको चेक करने का बिल्कुल यूनिक और सही तरीका क्या है, देखिए मेरे पास एक ये मीटर है और एक मेरे पास एक ये मीटर है। ये थोड़ा सा आ, अपना स्मार्ट मीटर है, इसमें समझने में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन हो सकती है जिसके पास ऐसे वाला मीटर है, ठीक है। वह हालांकि बहुत सिंपल मीटर है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, ठीक है। बस मैं इससे नहीं समझाऊंगा, नब्बे परसेंट लोगों पे ये मीटर है और ये अच्छा भी है, ठीक है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, transistor हमारे दो तरह के होते हैं, एक npn और एक pnp, ठीक है। एक npn और एक pnp। हमारे इस तरह के होते हैं मेटल transistor, तीस पचपन के देखे होंगे, सैंतीस तिहत्तर, तीस पचपन, इस तरह के आपने उन्नीस तिरालीस बावन सौ देखे होंगे। और इस तरह के आपने सात सौ अट्ठारह, इक्यावन इकतालीस, अट्ठावन, मतलब कुछ इस तरह के देखे होंगे, छः सौ अट्ठासी, इस तरह के transistor देखे होंगे। फिर आते हैं छोटे वाले transistor, बी सी पाँच सौ सैंतालीस, पाँच सौ अड़तालीस, ये सबसे मोस्ट पॉपुलर नंबर हैं, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे पाँच सौ सत्तावन, पाँच सौ सैंतालीस। इनको सही चेक करने का क्या तरीका है, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सिंपल तरीका है। हमारे इसमें तीन लैग होती हैं, ठीक है। इन हमारी transistor में तीन लैग होती हैं। अब तीन लैग कैसे कैसे हैं, बहुत सिंपल सा है। पहले थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको एक एक पर्चे पे समझा देता हूँ, क्योंकि डायरेक्ट मैं चेक करने लगूँ ना आपके समझ में थोड़ा सा नहीं आ पाएगा। देखिए हमारी तीन टांग होती हैं इसमें। सबसे पहले हमारे transistor दो टाइप होते हैं, टू टाइप, टू टाइप, ठीक है, याद रखना टू टाइप, एक npn और एक pnp और pnp, ठीक है। इसमें हमारे तीन लैग होती हैं, वन नंबर, टू नंबर और थ्री नंबर। इसमें होता क्या है, बेस, कलेक्टर, एमीटर, इस तरह से तीन लैग होती हैं, ठीक है। जैसे ये transistor है, हमें ये पता है ये हमारा एक transistor है two S C C S C बावन सौ, ठीक है। ये हमारा सी डी आई एल का बावन सौ transistor है। तो इसमें हमें पता है बेस, कलेक्टर, एमीटर, इस तरह से तीन टांग है। हमें नहीं भी पता होगा तो भी मैं आपको बता दूंगा मल्टीमीटर से कैसे जांचेंगे। तो जो हमारे transistor को चेक करने की जो विधि रहती है ना, बेस से कलेक्टर पे और बेस से एमीटर पे, इस तरह से रीडिंग से चेक करते हैं, ठीक है। चाहे आपका वो npn हो, चाहे आपका वो pnp हो, ठीक है। आपको ये याद रखना है, चाहे आपका npn चाहे pnp, बेस टू कलेक्टर और बेस टू एमीटर। ऐसा नहीं चेक करना आपको कलेक्टर टू बेस। अब ये base to collector M base to emitter कैसे चेक करना है, यानी कि देखिए जैसे आपका एक npn transistor है और ये बावन सौ transistor, बावन सौ transistor में क्या होता है, बेस कलेक्टर और एमीटर होता है, ठीक है। एमीटर हुआ मतलब तीन लेग हुई। तो हम क्या करेंगे, इसमें देखना है हमें Npn यानी कि न्यूट्रल फेज न्यूट्रल, हमें कुछ इस तरह से लेके चलना है, निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव, याद रखना है, निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव। तो ये जो पॉजिटिव है पी, इसको हम मानेंगे रेड यानी कि पॉजिटिव, और निगेटिव एन यानी कि हम ब्लैक को मानेंगे। तो हम क्या करेंगे, बेस पे इस तरह से पिन लगा के रखेंगे, बेस से कलेक्टर पे, फिर बेस से एमीटर पे। बेस को हमें फिक्स रखना है, यानी कि बेस चाहे वो बीच में हो कहीं भी हो। चलिए अब दोस्तों प्रैक्टिकल पर आ जाते हैं। ये मेरा transistor है, मैं इसको एक तरफ करता हूँ, और ये मेरा एक मल्टीमीटर है, ठीक है। मैं अब यहाँ पे चेक करा देता हूँ, देखिए मल्टीमीटर ओके है, ठीक है। अब मैं इसमें बेस का पता कैसे लगाऊंगा, भाई बेस से कलेक्टर पे, बेस से एमीटर पे रीडिंग आएगी, बाकी रीडिंग नहीं आनी चाहिए। अगर आ रही है तो transistor में लीकेज शॉर्टिंग है। तो अब देखिए ये तीन लैग है, इसमें मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा सा अच्छा सा दिखे। ये देखिए इसमें तीन लैग है। ये सी डी I L का हमारा बावन सौ transistor है, ठीक है। अब इसमें हमने पहली प्रोब ले ली है, भाई हमने पता लगाया ये Npn transistor है। npn का pnp पता कैसे लगेगा, बहुत सिंपल है, आप भाई आपके वैसे पता नहीं लग रहा। तो एक प्रोब आपको पहले कोई सी प्रोब यहाँ सेट कर लेनी है, याद रखना है बेस से कलेक्टर बेस से एमीटर पे आएगी। देखिए मैं सपोज कीजिए ब्लैक प्रोब रख लेता हूँ पिन नंबर वन पे, ठीक है। मैं शुरुआत यहाँ से ही करता हूँ। मैंने ब्लैक प्रोब पिन नंबर वन पे रखी, टू पे रखी, कोई रीडिंग नहीं आई, ठीक है। देखिए कोई रीडिंग नहीं आ रही, ठीक है। मल्टीमीटर चालू है, यहाँ देखिए मल्टीमीटर चालू, मल्टीमीटर से कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ देखिए कोई रीडिंग नहीं आई, दूसरे पे चेक करता हूँ, इस पे भी कोई रीडिंग नहीं आई। तो मैं ब्लैक को फिर, ये तो ब्लैक हमने पहले वाले पे फिक्स रखी, अब मैं दूसरे पे ले जाता हूँ, ठीक है जी। अब दूसरे से रेड वाले पे आ रहा है, तो ये देखिए रेड वाले को मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ तो इससे रीडिंग आ रही है। अगर मैं रेड वाले को यहाँ लगाता हूँ तो इससे रीडिंग देखिए अब नहीं आ रही है। ब्लैक को फिर मैं यहाँ ले जाता हूँ, फिर देखता हूँ इससे रीडिंग यहाँ आ रही है, तो ये देखिए इससे रीडिंग आ रही है यहाँ पे पाँच सौ सैंतालीस, और इससे यहाँ नहीं आ रही। तो हमें करना क्या है, रेड वाले को यहाँ फिक्स करना है। अब अब हमें रेड वाला लेके चलना है। भाई हमें दो पिन पे एक साथ रीडिंग आनी चाहिए। देखिए अब एक इस पार इस पार ही है और अब के इस पे नहीं आ रही, मतलब दो पिन पे एक साथ आनी चाहिए कोई सी पे, ठीक है, एक साथ आनी चाहिए। तो अब हम लेकर चलेंगे रेड वाली को। भाई हमने पहले काले वाली ली, अब रेड वाली को लेकर चलेंगे। तो अब हम रेड वाली को लेकर चलते हैं। पिन नंबर वन पे लगाया तो हमने टू पे ब्लैक लगाया। देखिए 550 रीडिंग आ चुकी है, नोट कर लीजिए 550। फिर अगले चलते हैं, ये देखिए पाँच सौ बावन रीडिंग आ चुकी है। तो आपने देखा यहाँ पे रेगुलर एक पॉइंट पे भी आई, जिस पे भी आई, रेड को फिक्स करने से। तो रेड हमारा क्या हुआ, पी हुआ, और ये दो हमारे एन का पॉइंट हुआ और ये भी एन का पॉइंट हुआ। तो यानी कि हमारा बेस वाला पिन ये है और कलेक्टर पिन ये है, एमीटर पिन ये है, ठीक है। तो हमारी इसमें तीन पिन आ गई, टोटल तीन पिन आ गई ना। अब इसमें देखिए बेस से मैंने क्या बताया था, बेस से ही आपका एमीटर आएगा, बेस से ही कलेक्टर आएगा। तो देखिए बेस पे हमने रेड लगाई तो ये क्या हुआ, पी हुआ, पी वाली पिन हुई। और फिर अगला क्या हुआ, देखिए इस पे एन आया, पाँच देखिए एन का एन पे बोला और फिर एन का इस पे बोला, यानी कि दो पिन पे बोला, तो ये एन एन दो हो गया इसमें, तो ये हो गया पी, तो npn, तो npn transistor है, बेस इसका ये है और कलेक्टर ये है, एमीटर ये है। बेस कलेक्टर एमीटर का कैसे पता लगा? बेस तो वो है जिससे हमारी दोनों पिनों पे रीडिंग आए, और एमीटर बे एमीटर कलेक्टर का कैसे पता लगेगा? सिंपल है, एमीटर वो होता है जिसपे हमारी रीडिंग कम आती है, कलेक्ट सॉरी एमीटर वो होता है जिसपे रीडिंग ज़्यादा आती है, कलेक्टर वो होता है जिसपे रीडिंग कम आती है। तो ये देखिए बेस से यहाँ पे बीच वाले पे पॉइंट पे नोट कर लीजिए, पाँच सौ सत्तावन आ रही है। बस इन इन मीटर में ये दिक्कत रहती है, कभी कुछ दिखाते हैं कभी कुछ। पाँच सौ सत्तावन आ रही है, ठीक है, पाँच छप्पन सत्तावन आ रही है, तो अगले पे तुरंत ही नोट कर लिए पाँच सौ साठ आ रही है, तो इस पे हमारी फालतू मिल रही है। तो क्या हुआ, बेस कलेक्टर एमीटर, जिस पे कम मिलता है उस पे हमारे दोस्तों कलेक्टर होता है, और जिस पे ज़्यादा मिलता है हमारा वो एमीटर होता है। तो हमारा बेस कलेक्टर एमीटर का इससे पता लगा लगा सकते हैं बहुत सिंपल तरीके से। यहाँ तक आपको कोई कंफ्यूजन, मैं आपको फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। हमेशा याद रखना है हमारी जो रीडिंग होती है, ये देखिए जैसे ये transistor है, कोई भी transistor है, बेस से कलेक्टर पे और बेस से एमीटर पे ही रीडिंग आएगी। हमेशा बेस से कलेक्टर पे चेक करेंगे, बेस से एमीटर पे, ठीक है। अब देखिए जैसे ये बे बेस कलेक्टर एमीटर, ठीक है, ये तीन पॉइंट है, ठीक है। अभी यहाँ पे नोट कर लेना आपको, बेस कलेक्टर एमीटर तीन पॉइंट है। तो यानी कि आपका जो बेस से अगर सपोज करो सी पे, यानी कि कलेक्टर पे, बेस से कलेक्टर की तरफ अगर हम चेक कर रहे हैं, भाई हमने चेक कर लिया एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे 500 रीडिंग आ रही है, और उसी पॉइंट से दूसरे तीसरे वाले पॉइंट पे हमारी 520 रीडिंग आ रही है, तो वो हमारा एमीटर पिन होगी, ठीक है ना। कलेक्टर पे हमेशा कम आएगी। अब ये मैं आपका दूसरे transistor से दोबारा एग्जांपल दे देता हूँ। मैंने क्या बताया था, एमीटर बेस कलेक्टर पहचानने का बहुत सिंपल तरीका, आपको कोई सी भी एक प्रोब ले लेनी है, पिन नंबर वन पे फिक्स कर लेनी है, ठीक है, पिन नंबर वन पे फिक्स कर लेनी है, मतलब कहीं भी फिक्स कर लो। अब जो दूसरी प्रोब होगी ना, उससे दो पॉइंटों पे रीडिंग आनी चाहिए। अब देखिए इस पे नहीं आ रही, इस पे भी नहीं आ रही, तो हम क्या करेंगे, अब इस पॉइंट को ब्लैक वाले को अगली पिन पे लेकर चलते हैं। अब हमारी ये दो पॉइंट बचे, अब मैं इस पे चेक करता हूँ, देखिए इस पे आ गई, ये हमें काले वाली फिक्स रहने देनी है, ठीक है, फिक्स रहने देनी है। इस पे आ गई, अब फिर इस पे चेक करता हूँ, इस पे नहीं आ रही, तो एक पे ही आ रही है ना, अब भी एक पे नहीं आ रही। अब मैं यहाँ ब्लैक को यहाँ लगाता हूँ, अब रेड को इस पे चेक करता हूँ, इस पे नहीं आ रही, अब इस पे आ रही है, तो अब भी एक पे ही आ रही है, देखिए तो ये गलत है। अब हमारी रेड को लेके चलेंगे, तो रेड हमने यहाँ लगाया, तो ब्लैक हमने यहाँ लगाया, तो देखिए पाँच सौ साठ इकसठ के आसपास आ गई, ठीक है, यहाँ आ गई। और अब देखिए दोस्तों यहाँ भी आ गई, ठीक है। यहाँ देखिए, नो, यहाँ नोट कीजिए पाँच सौ चौवन तिरपन, और यहाँ देखिए आपके यहाँ बढ़ती हुई है। तो यहाँ पे दोस्तों एमीटर, यहाँ कलेक्टर और ये बेस, और P N P N P N का कैसे पता लगा, पॉजिटिव की एक है और निगेटिव की ये वाली पिन भी है और निगेटिव की ये वाली पिन भी है। तो ये transistor npn है, बेस कलेक्टर एमीटर है, ठीक है। चलिए अगले transistor पे आ जाते हैं। ये हमारा transistor हमें दोस्तों pnp है। हमें पता है कि pnp transistor, लेकिन हम साबित कैसे करेंगे कि ये pnp transistor है। तो बहुत सिंपल सा है, पहले वाला फॉर्मूला लगाना है आपको। रेड, मैं रेड से लेके चलता हूँ, मेरे हाथ में रेड ही है अभी। मैं रेड को पहले नंबर पिन पे लगाई, ठीक है। मैंने क्या कहा था, जो अगली प्रोब होगी ना वो दो पिनों पे बोलनी चाहिए। चेक करते हैं, देखिए इस पे भी नहीं बोल रही, इस पे भी नहीं बोल रही। अगर बोलती है तो भाई शॉर्टिंग है। वो शॉर्टिंग कैसे पता लगेगा, अभी देखिए। अगर आपकी हर हर तरफ से, जैसे सपोज कीजिए भाई आपने देखा ये हमारे यहाँ से रेड वाली से आती है, ठीक है, आपने देखा रेड वाली से आती है, इधर से भी आ रही है, मतलब सभी पिनों में आपस में रीडिंग आ रही है इस तरह से। देखिए अब तो कोई रीडिंग नहीं है, लेकिन सभी पिनों में आपस में रीडिंग आएगी। जैसे ये transistor मेरे पास ख़राब है, खराब transistor की पहचान कैसे होगी, जैसे ये देखिए, ये देखिए, ये बीप साउंड बोल रहा है, ये ख़राब transistor की पहचान है। अगर मैं इसे यहाँ से फिर चेक करूँगा बदल के, फिर भी बीप ही दिखा रहा है, ठीक है, फिर भी रीडिंग आ रही है। मतलब एक बार में ही अगर यहाँ से मैं ऐसा चेक कर रहा हूँ ना पिन नंबर टू पे और वन पे, तो एक तरफ से आएगी और एक तरफ से आनी नहीं चाहिए, ठीक है ना, जैसे डायोड वाला सीन है। तो ऐसे ही दोस्तों transistor में होता है, एक तरफ से आनी चाहिए, एक तरफ से नहीं आनी चाहिए जो रीडिंग है। अगर दोनों तरफ से रीडिंग आ रही है ना तो वो गलत है। चलिए अगले transistor पे बात कर लेते हैं। ये transistor है, इस पे देखिए यहाँ पे भी नहीं आ रही, यहाँ पे भी नहीं आ रही, ठीक है। यहाँ पे अगर यहाँ आ जाती तो फिर ऐसे पलट के नहीं आनी चाहिए थी। अब यहाँ पे नहीं आई तो ऐसे पलट के अब आ जानी चाहिए। तो देखिए पाँच पाँच फाइव सिक्स नाइन रीडिंग आ रही है यहाँ पे। अगले चलते हैं, फाइव सिक्स फोर, ये वो फाइव सेवन फोर सिक्स, ठीक है, ये रीडिंग आ रही है। देखिए अब तो हमारा क्या हुआ, एन का एक है और पी के दो हैं, तो क्या हुआ pnp transistor है ये, pnp। तो बेस कौन सा हुआ ये, और एमीटर ये देखिए इस पे ज़्यादा आ रही है, और कलेक्टर ये, ठीक है। तो ये क्या हुआ हमारा pnp transistor है, ये हमारा npn transistor है, सिंपल सा है। अब ऐसे वाले transistor को चेक करने का क्या तरीका है, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ से इस इस होल से, बड़े वाले होल से इसकी दूरी नापे कितनी है, इसकी दूरी देखिए कितनी ज़्यादा है, छोटी है यहाँ पे। और अगर इसकी दूरी यहाँ पे इधर से नापे तो देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी है। तो आपको बड़े वाला एरिया नहीं लेना, आपको छोटे वाला एरिया। तो transistor ये इधर से सीधा है, तो इसमें जो होता है बेस ये होता है, कलेक्टर इसकी बॉडी होती है, एमीटर इसकी तीसरी पिन होती है, मतलब इसके सामने वाली पिन। तो बेस पे हमेशा दोस्तों हम कौन सी पिन रखते हैं, जौन सी भी हमारी इसकी पोलरिटी होगी। चलो अब हमें नहीं पता है हमारा Npn transistor है pnp है, ऑपरेशन हुआ हुआ है इसका, ये यहाँ से ढक्कन खुला है, बाकी कुछ नहीं है। तो हमने बेस पिन हमें याद रखनी है इसकी ये वाली होती है। अगर इस तरह का मेटल transistor मिलेगा ना, जहाँ से आपका इस होल से पिन की जो लंबाई होगी वो कम होगी, तो यहाँ पे लंबाई कम है, यहाँ पे लंबाई ज़्यादा है, तो जिधर कम है ना आपको वो पिन पहली जो रहनी है बेस रखनी है। तो कलेक्टर पे चेक करते हैं, देखिए शॉर्टिंग आ रही है, ये शॉर्टिंग आ रही है, यहाँ पे शॉर्टिंग आ रही है, ये तार अभी यहाँ पे टच है, ठीक है। अब देखिए मैंने उठा दिया, अब देखिए बेस पिन ये है और कलेक्टर हमारी ये है, तो ये देखिए कोई भी रीडिंग नहीं आ रही, ठीक है, और इस पे भी नहीं आ रही, यहाँ पे भी। तो इसका मतलब क्या हुआ, हम इसकी पोलरिटी चेंज करेंगे। ये transistor की पोलरिटी हमने चेंज कर दी, इसे यहाँ से उठा लेता हूँ, ये हट ही गया, सॉरी। तो ये देखिए, ये देखिए 600 कुछ रीडिंग आ रही है, इस पे भी आ जाएगी, लेकिन देखिए आ जाए, इस पे भी आ गई, ये देखिए इस पे भी आ रही है और इस पे भी आ रही है। तो एन के दो हुए इसके अंदर, क्या हुआ तो ये पी का एक हुआ, N P N, N P N, तो ये हमारा Npn transistor हुआ। ऐसे ही हमारा छोटे वाला है, छोटे वाले में बेस बीच में होता है मोस्टली। तो हमारा देखिए यहाँ पे पाँच सौ सत्तावन transistor है, पाँच सौ सत्तावन देख सकते हैं। तो मैं बीच पे रखता हूँ ये, ये देखिए इधर से भी नहीं आ रही, तो बीच वाली पे मैं दूसरी रखता हूँ। बेस को पता लगाने का तरीका देखिए, बीच पे मैंने निगेटिव प्रोब लगाई बेस पे यहाँ, ठीक है, बीच वाला इसका बेस है पाँच सौ सत्तावन का। पता कैसे लगा, अभी इससे हमारी दोनों पे रीडिंग बोलेगी। देखिए ब्लैक वाली से मैंने रेड पे वन पे लगा, इस पे बोल ली है, और अब मैं देखिए इस पे लगाता हूँ, ये देखिए पिन नंबर थ्री पे इस पे बोल ली है। अब एमीटर भी का कैसे पता लगेगा, तो यहाँ नोट कर लीजिए रीडिंग आठ सौ तेरह के आसपास है, और यहाँ देखते हैं आठ सौ चालीस पैंतालीस जा रही है। तो इसका एमीटर ये है, कलेक्टर ये है, तो कलेक्टर बेस एमीटर इस तरह से है। तो transistor को चेक करने का तरीका आपको पता लग गया होगा, पोलरिटी पता लग गई होगी कि उसकी N P N P N P कैसे पता लगाएंगे, बहुत सिंपल तरीका है। चेक करने का तरीका पता लग गया होगा, और N, N P N और pnp में क्या डिफरेंट होता है ये पता लग गया होगा। मैं बता दिया, एन इसको लेंगे ब्लैक को, पी इसको लेंगे, ठीक है, याद रखना है आपको। जो भी जिस भी पॉइंट से हमारे दो पे रीडिंग आएगी वो हमारा ठीक है। अगर ये दोनों तरफ से रीडिंग आ रही है तब हमारा transistor शॉर्ट माना जाएगा, transistor ख़राब है, उस कंडीशन में आपको transistor रिप्लेस कर देना है। transistor पे अगर दोनों तरफ से रीडिंग आ रही है, एक ही तरफ से आ रही है और एक पे थोड़ी कम एक पे थोड़ी ज़्यादा, तो transistor हमारा बिल्कुल करेक्ट है। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों शेयर कर देना। आज के इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।